हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स और कर्मचारियों के लिए मैं तो बहुत ही बड़े और लेटेस्ट अपडेट लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, पहला बड़ा अपडेट होना चाह होने वाला है आपके महँगाई भत्ते में बढ़ोतरी से रिलेटेड। उसमें बहुत ज़्यादा मिसकन्फ्यूज़न हो गया है कि अब तीन परसेंट महँगाई भत्ता बढ़ेगा या चार परसेंट महँगाई भत्ता बढ़ेगा, क्योंकि अभी एक मीडिया में अब ऐसी खबरें आ रही थी कि कि आपको तीन परसेंट ही महँगाई भत्ता जुलाई दो हज़ार तीन से बढ़ाया जाएगा। क्या है पूरा सच, क्या चार बढ़ेगा, क्या तीन बढ़ेगा या और भी कुछ होने वाला है तीसरा अल्टरनेट, वो भी हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। साथ ही साथ दूसरा जो बड़ा अपडेट है वो आपका फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस में बढ़ोतरी से लेकर है, उसमें भी बड़ा अपडेट अभी अभी आया है। तो दोनों के दोनों खबरें आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ आप हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को जरूर प्रेस करिए, तभी आपके पास हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारे वीडियोस को उसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। बेसिकली अभी कुछ मीडिया में या न्यूज़ में ऐसा भी दिखाया जा रहा है कि जो जुलाई 2023 से महँगाई भत्ता और महँगाई राहत में बढ़ोतरी होने वाली है वो कि तीन परसेंट होने वाली है, जबकि all India consumer price index के डेटा के हिसाब से बढ़ोतरी जो होने वाली थी श्रम मंत्रालय के श्रम ब्यूरो की तरफ से, उसमें चार परसेंट की बढ़ोतरी होने वाली थी। तो मीडिया में आखिर ऐसा क्यों दिखाया जा रहा है? तो मैं बता दूँ कि मीडिया को बहुत ज़्यादा इस लेवल पे जानकारी नहीं होती है कि क्या प्राइस इंडेक्स बढ़ रहा है, क्या all India consumer price index में बढ़ोतरी आई है, क्या डेटा आया है और क्या डेटा के बेसिस पर जो डीए कैलकुलेटर है उसमें क्या सारी चीज़ें पुटअप हुई हैं, उनको एक एस्टिमेट लेकर चलते हैं वो। तो बहुत सारे पेंशनर्स बोल रहे थे कि क्या हमारा महँगाई भत्ता और महँगाई राहत जो है वो तीन परसेंट ही बढ़ाएगा बढ़ेगा। तो मैं बता दूं ऐसा नहीं है, जो महँगाई भत्ता और महँगाई राहत होगा उसमें चार परसेंट की ही बढ़ोतरी होगी और वो all India consumer price index के डेटा के बेसिस पर ही उसमें चार प्रतिशत की सीधी सीधी बढ़ोतरी होगी, ना कि तीन प्रतिशत की। तो आप वो मीडिया पे ये जो भी खबरें आ रही हैं उनमें बहुत ज़्यादा बिलीव मत करिएगा, चार परसेंट ही आपका महँगाई भत्ता और महँगाई राहत मिलेगा। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि सत्ताईस सितंबर को एक कैबिनेट बैठक होगी जहां पर कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स का जो चार परसेंट महँगाई भत्ता और महँगाई राहत है उसकी घोषणा हो सकती है। अब आपका महँगाई भत्ता और महँगाई राहत यानी कि डीए और डीआर है फोर्टी टू परसेंट से बढ़ करके चार परसेंट में बढ़ोतरी होने के बाद अब फोर्टी सिक्स परसेंट महँगाई भत्ता हो जाएगा, जिसके बाद से अब छियालीस परसेंट महँगाई भत्ता और महँगाई राहत मिलेगा, ना कि तीन परसेंट बढ़ोतरी में। और दूसरी जो बड़ी खबर आ रही है वो फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस को लेकर आ रहा है। अभी बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि सरकार कर्मचारी यूनियन और फैमिली पेंशनर्स की यूनियंस की तरफ से एक सरकार को प्रपोजल गया हुआ था कि जो non C G H S areas में जो पेंशनर्स रहते हैं उनके ए, उनके ओपीडी मेडिसिन के खर्च के रूप में एक हज़ार रुपये फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस या चिकित्सा मेडिकल भत्ता उनको प्रोवाइड कराया जाता है। तो ऐसे में बहुत सारे पेंशनर्स बोल रहे थे कि जो प्रपोजल गया था वो रिजेक्ट हो चुका है। तो मैं आपको बता दूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है, अभी मैटर रिजेक्ट नहीं हुआ है। जो भी एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके तीन हज़ार रुपये की बात कर रहे थे सरकार की तरफ से, उसमें भी मैटर अंडर कंसिडरेशन है, ना अभी इसको रिजेक्ट किया गया है और ना ही उसको अभी एक्सेप्ट किया गया है। तो जो लोग बोल रहे हैं कि फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस का जो प्रपोजल था एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके तीन हज़ार रुपये, उसको अभी रिजेक्ट नहीं किया गया है, उसमें मैटर अभी अंडर कंसिडरेशन ही चल रहा है। Ministry of health and family welfare की तरफ से कोई ना कोई अपडेट निकल कर जरूर आएगा, तो हम आपको जरूर बता देंगे। आप अभी हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपके हिसाब से आपको फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस कितना प्रोवाइड किया जाना चाहिए, जिससे कि आपके सारे जो भी ओपीडी मेडिसिन के खर्चे हैं वो आपके पूरे हो चुके हो, हो पूरे कंप्लीट हो जाए। क्योंकि इसमें इस टाइम पे ओपीडी मेडिसिन के खर्च के रूप में आपको एक जो एक हज़ार रुपये मिलते हैं वो कम होते हैं। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि आपको ओपीडी मेडिसिन के खर्चे के रूप में जो फिक्स्ड मेडिकल अलाउंसेस मिलता है उसमें कितनी बढ़ोतरी होनी चाहिए। फिर से बता दूं कि मैटर अंडर कंसिडरेशन है, ना अभी उसको एक्सेप्ट किया गया है ना ही उसको रिजेक्ट किया गया है। लेकिन जल्द से जल्द M O H F W यानी कि ministry of health health and family welfare की तरफ से उसमें कोई ना कोई अभी अपडेट जरूर आएगा, तो हम आपको ज़रूर बता देंगे। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.